जय हिंद दोस्तों, आपका अपने YouTube channel totaltraininfo पर स्वागत है। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और railway की लेटेस्ट अपडेट के लिए नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं शून्य दो दो पाँच शून्य न्यू तिनसुकिया बेंगलुरु सुपरफास्ट विशेष की पूरी जानकारी। यदि आप लोगों में से किसी ने इस ट्रेन में सफर किया है तो अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में बताएं। दोस्तों, कई बार वीडियो अपलोड करने के बाद ट्रेन का समय बदल जाता है, इसलिए लेटेस्ट समय सारिणी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यह ट्रेन कहां से कहां तक चलती है, किस रूट से होकर जाती है, किस किस स्टेशन पर रुकती है, इस ट्रेन में कौन-कौन सी सुविधाएं मिलती हैं, इस प्रकार की सभी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है। यह ट्रेन न्यू तिनसुकिया जंक्शन और क्रांतिवीर संगोल्ली रायाण्ण बेंगलुरु स्टेशन के बीच शुक्रवार को चलती है। ट्रेन उनतालीस स्टेशनों पर रुकते हुए कुल तीन हज़ार पाँच सौ इक्यावन किलोमीटर की दूरी लगभग छियासठ घंटे में पूरी करती है। इस ट्रेन की औसत स्पीड चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की है। अब मैं आपको इसके कोच कंपोजिशन के बारे में पूरी जानकारी देता हूँ। इस ट्रेन में second AC, third AC, sleeper class और सेकंड सीटिंग कोच का प्रयोग किया जाता है। अब मैं आपको लोकोमोटिव की जानकारी देता हूँ। इस ट्रेन में इलेक्ट्रिक और डीजल दोनों प्रकार के लोकोमोटिव का प्रयोग किया जाता है। अब मैं आपको ट्रेन के रूट की जानकारी देता हूँ। यह ट्रेन छूटने से आधा घंटा पहले न्यू तिनसुकिया जंक्शन स्टेशन पर आकर रुक जाती है और शाम छह बजकर पाँच मिनट पर रवाना होती है। इस ट्रेन का पहला हॉल्ट डिब्रूगढ़ स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम छह बजकर पचपन मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट मोरानहाट स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम सात बजकर अड़तीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तीसरा हॉल्ट सिपसागर टाउन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात आठ बजकर तेरह मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौथा हॉल्ट शिमलगुड़ी जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात आठ बजकर पैंतीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पांचवां हॉल्ट मरियानी जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात नौ बजकर तीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का छठवां हॉल्ट फरकाटिक जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात दस बजकर अट्ठाईस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सातवां हॉल्ट दिमापुर स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात ग्यारह बजकर तैंतीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन सात मिनट रुकती है। इस ट्रेन का आठवां हॉल्ट दीफू स्टेशन है और यहाँ ट्रेन मध्य रात्रि बारह बजकर चालीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का नौवां हॉल्ट लामडिंग जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात एक बजकर बत्तीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दसवां हॉल्ट गुवाहाटी स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह पाँच बजकर बारह मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का ग्यारहवां हॉल्ट गोवालपारा टाउन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का बारहवां halt new Bongaigaon junction station है और यहाँ ट्रेन सुबह आठ बजकर तीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है।
इस ट्रेन का तेरहवां हॉल्ट न्यू अलीपुरद्वार स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह दस बजे पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौदहवां हॉल्ट न्यू कोचबिहार स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पंद्रहवां हॉल्ट जलपाईगुड़ी रोड स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सोलहवां halt new Jalpaiguri junction station है और यहाँ ट्रेन दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पच्चीस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सत्रहवां हॉल्ट किशनगंज स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर तीन बजकर पचपन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का अठारहवां हॉल्ट मालदा टाउन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम छह बजकर पचास मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का उन्नीसवां हॉल्ट रामपुरहाट जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात नौ बजकर सोलह मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का बीसवां हॉल्ट बोलपुर शांतिनिकेतन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात दस बजकर पाँच मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का इक्कीसवां हॉल्ट डानकुनी जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन मध्य रात्रि बारह बजकर आठ मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का बाईसवां हॉल्ट खड़गपुर जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात दो बजकर तीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पंद्रह मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तेईसवां हॉल्ट बालेश्वर स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह चार बजकर अठारह मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौबीसवां हॉल्ट कटक जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह छह बजकर पचपन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पच्चीसवां हॉल्ट भुवनेश्वर स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह सात बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का छब्बीसवां halt Khordha road junction station है और यहाँ ट्रेन सुबह आठ बजकर दस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन बीस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सत्ताईसवां हॉल्ट ब्रह्मपुर स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह दस बजकर बीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का अट्ठाईसवां हॉल्ट विजयनगरम जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का उनतीसवां हॉल्ट विशाखापट्टनम जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर दो बजकर पचपन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन बीस मिनट रुकती है। यहाँ पर ट्रेन का लोकोमोटिव बदला जाता है और यहाँ से ट्रेन विपरीत दिशा में चलती है। इस ट्रेन का तीसवां हॉल्ट राजमंड्री स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम पाँच बजकर अट्ठावन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का इकतीसवां हॉल्ट विजयवाड़ा जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात आठ बजकर तीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का बत्तीसवां हॉल्ट ओंगोल स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात ग्यारह बजकर नौ मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन एक मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तैंतीसवां हॉल्ट नेल्लूर स्टेशन है और यहाँ ट्रेन मध्य रात्रि बारह बजकर उनतीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन एक मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौंतीसवां हॉल्ट पेरम्बूर स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह तीन बजकर पाँच मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पैंतीसवां हॉल्ट काटपाडी जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह पाँच बजकर पच्चीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का छत्तीसवां हॉल्ट जोलारपेट जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह छह बजकर तिरपन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है।
इस ट्रेन का सैंतीसवां हॉल्ट कृष्णराजपुरम स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह नौ बजकर तिरपन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का अड़तीसवां हॉल्ट बेंगलुरु पूर्व स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह दस बजकर दो मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन एक मिनट रुकती है। इस ट्रेन का उनतालीसवां हॉल्ट बेंगलुरु कैंट स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह दस बजकर अठारह मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चालीसवां और आखिरी हॉल्ट क्रांतिवीर संगोल्ली रायाण्ण बेंगलुरु स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर पहुँचती है। दोस्तों, मैंने इस वीडियो में किराए से संबंधित कोई जानकारी नहीं दी है, क्योंकि किराया हर स्टेशन से अलग अलग होता है और समय समय पर किराए में बदलाव भी होते रहते हैं। किराए की जानकारी आप railway की ऑफिशियली साइट irctc.co.in पर देख सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों, यदि आपका इस वीडियो और ट्रेन से संबंधित कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, मैं इसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मुझसे करीब से जुड़ने के लिए मुझे Instagram account totaltraininfo पर फॉलो करना न भूलें। आपको कौन सी ट्रेन पसंद है या किस ट्रेन की जानकारी चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मैं उस ट्रेन का वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।